Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हम कि अगर आपको apprenticeship के लिए कॉल लेटर आया है, अगर आपको apprenticeship के लिए अगर आप इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो आपके लिए वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। इस वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच कीजिएगा। इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको apprenticeship के लिए कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाना है या फिर और भी अगर आप इंटरव्यू में प्रिपेयर होने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए यहाँ पे बेनिफिशियल साबित यहाँ पे रहेगा। बाकी मैं बता दूं कि इसमें जो मैं आपको बताने वाला हूं, मैं आपको इसमें पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पे अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस जो है शेयर करने वाला हूं कि आप अगर apprenticeship के लिए जा रहे हैं इंटरव्यू के लिए तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और कैसे वहाँ पे इंटरव्यू होता है और क्या पूरा यहाँ पे प्रोसेस होता है। तो सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे बता दूं कि जो हमारे नए कैंडिडेट्स हैं कि जब भी आप apprenticeship के लिए आवेदन करते हैं तो पता होगा कि nats एक भारत सरकार का पोर्टल है, national apprenticeship training scheme. इसी के तहत जो भी भारत में apprenticeship होते हैं, मेनली जो डिग्री और diploma के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए पोर्टल बनाया गया है, और जो हमारे iti के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए अलग पोर्टल है जिसे नेप्स कहा जाता है, तो उनका अलग है। तो इसमें जो जो वहाँ पे डिग्री diploma का स्टूडेंट है उनके वो वहाँ पे इनरोलमेंट कंप्लीट करते हैं और इसी के तहत आपको apprenticeship करवाया जाता है, ठीक है ना। इसमें आपका पूरा प्रोफाइल वगैरह भी आपको यहाँ पे बनता है, आपने किया भी होगा इनरोलमेंट। और जब आप यहाँ पे अप्लाई कर देंगे apprenticeship के लिए तो उसके बाद आपको क्या होता है कि कॉल आता है या फिर आपको ईमेल पर मैसेज वगैरह आता है जिसमें आपको इंटरव्यू का आपको डेट और टाइम वहाँ पे मेंशन होता है और साथ में स्थान भी मेंशन होता है कि आपको कहाँ पर इंटरव्यू के लिए जाना है। तो जब आप उस डेट को जाते हैं तो वहाँ पे आप जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे मेंशन होता है वो डॉक्यूमेंट्स भी अपने साथ आपको लेकर वहाँ पे जाना होता है। बाकी कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, अगर आपको उसमें भी कोई डाउट्स है तो बताइएगा, मैं आपको वीडियो के माध्यम से आपको वहाँ पे बता दूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी आप इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे तो पहले तो आपको यहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे जहाँ भी इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो पहले आपको वहाँ पे हर एक के आपको डिपार्टमेंट में जिस भी आप इंस्टीट्यूट से apprenticeship कर रहे हैं इंडस्ट्री से, तो वहाँ पे एक एचआर डिपार्टमेंट होता है। आपको कहीं भी आप जाएंगे तो वहाँ पे एचआर डिपार्टमेंट होता है। वहाँ पे एचआर जो होते हैं उनसे आपको यहाँ पे रूबरू होगा होना पड़ेगा। उसमें क्या होगा कि जब भी आप एचआर के पास जाएंगे तो सबसे पहले तो आपको वहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स होगा वो सब चीज़ों आप, आपको वहाँ पे देखा जाएगा कि ये डॉक्यूमेंट्स है, क्योंकि जो भी कैंडिडेट को वहाँ पे कॉल किया गया होगा या फिर ईमेल किया होगा तो वहाँ पे ये चेक करते हैं कि ये कैंडिडेट्स है कि नहीं है, तो वहाँ पे आपको देखा जाएगा। और साथ में एक आप बढ़िया सा वहाँ पे एक रिज्यूम भी जो है तैयार कर लीजिएगा। बाकी जो डॉक्यूमेंट्स होगा वो तो आप लेकर जाइएगा ही, साथ में एक रिज्यूम भी अपना तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना, जो भी आपका रिज्यूम होगा। तो आप एचआर से वहाँ पे आपको इंटर होगा, आपसे वहाँ पे थोड़ा बहुत पूछताछ होगा, वहाँ पे करेंगे कैसे क्या है। उसके बाद क्या होगा कि आपको वहाँ पे ए, उसके बाद आपका इंटरव्यू वाला सेशन आपका शुरू होता है, ठीक है ना। इंटरव्यू में क्या होगा कि आपका एचआर तो रहेंगे ही और साथ में वहाँ पे उन, उन, उसके अलावा भी जो और भी डिपार्टमेंट्स होते हैं, जिसमें मानिए कि मैं अगर मेनली इंजीनियरिंग के लिए बात करूँ तो उसमें जो भी आपका इलेक्ट्रिकल का विभाग होगा या फिर आपका मैकेनिकल डिपार्टमेंट होगा या फिर आपका वहाँ पे आपका सीएनएस डिपार्टमेंट, उसमें आपका कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट होगा, तो वहाँ के जो भी आपको वहाँ पे रहेंगे, वहाँ के भी आपको यहाँ पे इंजीनियर्स होंगे या फिर वहाँ के जो भी हेड होंगे उस डिपार्टमेंट के, वो भी उस यहाँ पे जो पैनल में यहाँ पे शामिल रहते हैं। यानी कि पूरा आपको यहाँ पे एचआर के अलावा भी आपको वहाँ पे कुछ और लोग भी आपको वहाँ पे दिख सकते हैं। और आप जिस भी ब्रांच से होंगे आपको उस ब्रांच के जो भी उस डिपार्टमेंट के हेड होंगे या जो भी वहाँ के जो भी वहाँ पे आपके आदमी होंगे उनसे आपको सवाल जवाब का रहेगा, वो भी आपको सवाल आपसे पूछेंगे। तो सबसे पहले तो आपसे यहाँ पे जनरली जो सभी इंटरव्यू में होता है कि आप यहाँ पे इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, यानी कि आपका यहाँ पे क्या अपने बारे में कुछ बताइए, तो आप वहाँ पे इंट्रो देंगे। इंट्रो आपको कैसे देना है इसके लिए आपने तैयारी किए होंगे, आप अगर नहीं होगा तो आप वीडियो वगैरह भी आप देख सकते हैं यूट्यूब पे। इंट्रो जो रखना है ज़्यादा आपको लंबा नहीं देना है, क्योंकि आपको पता होगा कि वहाँ पे और भी कैंडिडेट्स होंगे, आपको वहाँ पे ज़्यादा जो है आपसे जो भी इंटरव्यू का सेशन चलने वाला है वो ज़्यादा आपको नहीं चलेगा। तो जो भी इंट्रो रखे अपना शॉर्ट्स में रखे, शॉर्ट में आप अपना नाम और जो भी आपने क्या क्वालिफिकेशन है, क्या आप किए हुए हैं, वो चीज़ें अपना वहाँ पे आप एक छोटा आप कम समय में वहाँ पे अपना बता दें। उसके बाद से क्या होता है कि जनरली जब मैं जब गया था इंटरव्यू के लिए तो उसमें क्या हुआ था कि आपको वहाँ पे जो भी आपका ब्रांच होगा तो ब्रांच होगा तो ब्रांच से रिलेटेड आपका जो भी बेसिक कंसेप्ट है, ठीक है ना। जैसे मानिए कि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स से किए हुए हैं तो आपको जनरली जो बेसिक चीज़ें होता है ना उस पर कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे कि आपको मानिए कि आपका यहाँ पे रेसिस्टर के बारे में हुआ, ट्रांजिस्टर के बारे में हुआ, मैंने अगर मगर मैं अगर इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में बात करूँ तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। क्योंकि अगर ये अगर छोटी छोटी चीज़ें का अगर कंसेप्ट क्लियर है ना तो उससे आप और भी आपको जवाब देने में वहाँ पे आपको यहाँ पे सहूलियत होती है। तो आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे। उसी तरह से मानिए कि अगर आप इलेक्ट्रिकल से बिलोंग करते हैं तो आपको जो भी करंट से रिलेटेड जो भी जानकारी हो या फिर जो भी थ्योरम्स हो या फिर आपको यहाँ पे ट्रांसफार्मर के बारे में भी वहाँ पे पूछ सकते हैं कैसे वर्क करता है, क्या होता है। तो तमाम तरह के जो भी ब्रांच में आपने पढ़ा होगा ना वो चीज़ें आपको वहाँ पे पूछे जाएंगे। जो भी बेसिक चीज़ है वो आप क्लियर रखिएगा। उसके साथ सबसे दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है कि आपने जो फाइनल ईयर में जो आपने प्रोजेक्ट किया होगा, क्योंकि जो भी diploma और यहाँ पे डिग्री में जो कैंडिडेट होते हैं उनका एक प्रोजेक्ट भी होता है। तो जैसे कि आपने जो भी प्रोजेक्ट किया होगा ना वो, वो प्रोजेक्ट आप एक बार ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा, उसको जो भी मैनुअल हो आपने कैसे वहाँ पे तैयार किए थे प्रोजेक्ट, ठीक है ना, कि कौन कौन सा इक्विपमेंट लगा था, किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो ये चीज़ें आप क्लियर कर लीजिए। क्योंकि, क्योंकि वहाँ पे ये भी पूछते हैं कि आ, ये भी पूछ सकते हैं कि आपको वहाँ पे कौन सा आपका प्रोजेक्ट था तो उस प्रोजेक्ट के बारे में बताइए। और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सबसे यहाँ पे सब सवाल पूछे जाएंगे। कोई, कोई कैंडिडेट्स हो जिनसे गए डायरेक्टली उनसे बोला गया कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ, अपना यहाँ पे इंट्रो दिए और डायरेक्टली वो पूछ लिए कि आपका फाइनल ईयर में कौन सा प्रोजेक्ट था, वो बता दिए कि मेरा फाइनल ईयर में ये प्रोजेक्ट था और डायरेक्ट उस प्रोजेक्ट के बारे में वो डिस्कशन करने लगे, ठीक है ना। तो वो क्या होता है ना कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपसे सबसे सब सवाल पूछे जाए, किसी से कुछ पूछा, किसी से कुछ पूछा, किसी से केवल प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कशन हुआ, किसी से कोई आपको यहाँ पे जो भी ब्रांच है उससे बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे गए, तो उस पर वो वहाँ पे जज कर लेते हैं कि कौन से कैंडिडेट एलिजिबल है कौन से नहीं है। तो इस तरह से आपको जो भी प्रोजेक्ट है वो आपको यहाँ पे आप देख लीजिएगा। साथ में आप जिस भी डिपार्टमेंट में इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, जैसे मानिए कि अगर आप ए आई में जा रहे हैं या फिर आपको सेल में जा रहे हैं, भेल में जा रहे हैं, तो उसके बारे में कुछ आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना, उस डिपार्टमेंट के बारे में, उस कंपनी के बारे में, ठीक है ना, कि उसका यहाँ पे जैसे मानिए कि बेसिक क्वेश्चन, कब स्थापना हुआ, क्या बनता है, किस क्षेत्र में काम करता है, तो उन उसके बारे में आपको थोड़ा सा जानकारी आपको यहाँ पे होना चाहिए। और दूसरी बात कि आपका जो भी आपको यहाँ पे जो भी आपका ड्रेस हो वो भी आपका फॉर्मल ड्रेस होना चाहिए, तो आपको पता होगा, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है। और बाकी आपको कोई अप्रेंटिसशिप के लिए इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो ज़्यादा आपको कोई यहाँ पे दिमाग पर प्रेशर लेके नहीं जाना है, आराम से जाएंगे, आपको इत्मीनान से जो भी सवाल पूछे जाएंगे आपको वहाँ पे जवाब देना है। और थोड़ी सी जब आप जवाब देंगे ना, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ऐसा मतलब साफ बोलना है कि वहाँ पे उस सामने वाले को जो है समझ में आ जाए, ठीक है ना। और थोड़ा सा आपको जो है ए, मतलब वहाँ पे ए, आपको जब जब भी वो कोई सवाल पूछे तो आपको वहाँ पे ध्यान देकर उन बातों को सुनना है, पहले समझना है कि वो चीज़ें वहाँ पे क्या पूछ रहा है, उसके बाद उनका वहाँ पे जवाब देना है, ठीक है। और साथ में एक और इम्पोर्टेंट बात कि आपको कंप्यूटर के बारे में भी आपको यहाँ पे नॉलेज होना चाहिए। तो थोड़ा सा कंप्यूटर के बारे में भी जो भी शॉर्ट की हो, जैसे कि पूछ दिए कि कॉपी के लिए शॉर्ट की क्या होता है, पेस्ट के लिए क्या होता है, कट के लिए क्या होता है, तो कंप्यूटर के शॉर्ट्स की वगैरह भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसके अलावा भी और भी जो कंप्यूटर के चीज़ होते हैं ना, तो वो सब चीज़ें भी आप, क्योंकि आप ये भी पूछ सकते हैं कि आप कंप्यूटर जानते हैं, क्योंकि आजकल हर डिपार्टमेंट्स में जो है कंप्यूटर से यहाँ पे कुछ ना कुछ काम आपको पड़ जाता है, तो तो चीज़ें आपको जो है उसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो कंप्यूटर के बारे में भी आप थोड़ा सा आपको यहाँ पे नॉलेज यहाँ पे होना चाहिए। बाकी आपने जो भी पढ़ाई किया है उसको आपको बस उसी से सवाल आपके रहेंगे, जो भी बेसिक चीज़ें रहेंगे, आपको जो भी जवाब देना है उसको कॉन्फिडेंस से देना है, बढ़िया से देना है, ठीक है। तो ये यहाँ पे इंटरव्यू होता है। जब आप इंटरव्यू दे के बाहर आ जाएंगे तो वहाँ पे आपको तुरंत नहीं बताया जाता है जनरली, और जनरली आपको यहाँ पे फिर आपको ईमेल के माध्यम से बताया जाएगा कि यहाँ पे आप शॉर्ट लिस्ट हुए हुए हैं, ठीक है ना। तो शॉर्ट लिस्ट जब होंगे तो फिर आपको यहाँ पे आगे आपको जिसमें ज्वाइनिंग के लिए बोला जाएगा, ज्वाइनिंग का एक डेट आपको मिलेगा कि उस डेट के पहले आपको वहाँ पे ज्वाइन करना है। तो उस समय जब आप जाएंगे <clears throat> तो उस समय आपको जो भी आपको यहाँ पे आपका और भी जो डॉक्यूमेंटेशन का काम है वहाँ पे होगा। वैसे डॉक्यूमेंटेशन का काम आपका इंटरव्यू का समय भी हो सकता है, जब आप इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे तो उसमें भी अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा वो सब चीज़ें आप अपने साथ रखिएगा, सबका फ़ोटो कॉपी हो या फिर ओरिजिनल हो। और बाकी ये सब चीज़ें अलग अलग डिपार्टमेंट में वेरी करता है कि कब कौन सा प्रोसेस पहले होता है, कब कौन सा बाद होता है। जनरली आपको यही इसी तरह से आपका होता है। तो बाकी वो सब चीज़ें ईमेल में आपको मेंशन होती हैं। तो यही कुछ आपको यहाँ पर रहने वाला है। उसके बाद से आपको यहाँ पे एक साल के लिए आपको इंगेज किया जाता है। जनरली आपको ये देखा जाता है कि यहाँ पे जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होते हैं यहाँ पे इंटरव्यू के लिए, उसमें जनरली सभी को नहीं बोला जाता है। उसमें जब आप अप्लाई अप्लाई करेंगे तो उसमें आपका जो भी डिग्री और diploma में जो भी आपका मार्क्स होगा, एग्रीगेट मार्क्स होगा, ठीक है ना, जो भी सेमेस्टर में, तो उसके आधार पे पहले वो शॉर्ट लिस्टेड कर लेते हैं कि जैसे मानिए कि अगर अगर बीस सीट है तो मे भी हो सकता है कि वो पच्चीस या तीस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड कर लेंगे। तो उसके बाद क्योंकि सभी कैंडिडेट को नहीं बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए, तो पहले वो शॉर्ट लिस्टेड कर लेते हैं, उसके बाद से फिर आपका इंटरव्यू होगा और फिर उसके बाद से आपको एक फाइनल सिलेक्शन के लिए फिर आपको ईमेल वगैरह आपको आ जाता है। फिर उसके बाद आपको जो भी डीवी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला ए, ए, काम होता है और मेडिकल का जो भी काम होता है, ठीक है ना। जब आपका ज्वाइनिंग होगा तो उस समय आपको मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह भी जमा करना होता है, जो कि आप अपने जिला अस्पताल से आप वहाँ पे बना सकते हो, आपको इंस्ट्रक्शन वहाँ पे आपको दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेट्स पर आपका एक कॉन्टैक्ट आपको यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, जो कि आप जब यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो अभी जब नए कैंडिडेट लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे कुछ शो नहीं होगा, लेकिन जब आप अप्रेंटिसशिप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको एक कॉन्टैक्ट यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ठीक है ना। वो एच आर डिपार्टमेंट के द्वारा एक कॉन्टैक्ट यहाँ पे क्रिएट किया जाएगा। आपको यहाँ पे शो भी होगा कि आप कहाँ से अप्रेंटिस कर रहे हैं, आपका कॉन्ट्रैक्ट कब यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, जो अप्रेंटिस कब खत-, ख़त्म हो रहा है, वहाँ पर डेट भी मेंशन होता है। इस पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है प्रॉपर, ऊपर आई बटन में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर लीजिएगा, उससे आप जरूर वॉच कर लीजिएगा। तो यही कुछ प्रोसेस है आपका जनरली। तो अगर कोई डाउट्स हो तो आप नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। अ, बाकी मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। Thanks for watching.